नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन को करना होगा नए तूफान का सामना, क्योंकि एक तरफ तो यहां पर अंबोली आ चुकी है जो कि उसकी सबसे बड़ी दुश्मन बनने वाली है, क्योंकि अब भी नंदन सुमन से ही प्यार करता है और सुमन से बोल रहा होता है कि सुमन तुम्हें हमारे रिश्ते को अपनाना होगा, तुम अभी भी मुझसे प्यार करती हो, मैं जानता हूँ, बस तुम इस रिश्ते को नहीं अपना पा रही हो, प्लीज़ मुझे अपना लो सुमन, फिर से वही मेरी सुमन बन जाओ। तो वहाँ पर अब सुमन उसे समझाने की कोशिश कर रही होती है कि नंदन अब तुम्हारी भी शादी हो चुकी है और मेरी भी शादी हो चुकी है, मैं सिर्फ अंशुमन से प्यार करती हूँ और तुम्हें अंबोली से प्यार करना होगा, उसके साथ अपनी ज़िंदगी को नई सिरे से शुरू करना होगा। लेकिन नंदन उसकी एक बात नहीं मानता है, जहाँ पर वो अपने कमरे में आ जाता है और अंबोली को बोल देता है कि वो सिर्फ सुमन से प्यार करता है, उसके बिना नहीं रह सकता है और वही उसकी ज़िंदगी है। तो अंबोली को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, जो कि अंबोली से सहन नहीं हो रहा होता है, क्योंकि अंबोली पहले ही सुमन की जान लेने की कोशिश कर चुकी है और अब की बार भी खेलने वाली है बहुत ही खतरनाक खेल, जिसकी वजह से अब की बार सुमन फिर से मौत के मुंह में पहुंचते हुए नजर आएगी।